नमस्कार, तनु बैच किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बथुए की एक रेसिपी शेयर करेंगे जिसमें हम बथुए की प्योरी बनाकर इस्तेमाल करेंगे। इसके लिए हमने बथुए की डंठल साफ़ करके धोकर थोड़े से पानी के साथ इसको बॉईल कर लिया है और एक मिक्सी के ग्राइंडर में डालकर इसका बारीक पेस्ट बना लिया है। इस पेस्ट को हम अपने चिल्ले बनाने में इस्तेमाल करेंगे। इसके लिए जो हमने सामग्री ली है उसके लिए हमने लिया है एक कप बाजरे का आटा, कुछ पनीर, एक कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ टमाटर, कुछ कटा हुआ धनिया, स्वाद के अनुसार नमक, एक दो कटी हुई हरी मिर्ची, कुछ घी या तेल तलने के लिए। अब एक बड़ा बोल लेकर उसमें बाजरे का आटा डाल देंगे। अब जो प्योरी बनाकर रखी है बथुए की, उसमें तीन या चार चम्मच ऐड कर देंगे। बाजरे के आटे में बथुए की प्योरी डालकर मिक्स करेंगे। एक चम्मच से या स्पैचुला से इसको मिक्स करते हुए इसमें चेक करेंगे कंसिस्टेंसी कितनी थिक है, उस हिसाब से इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिक्स करेंगे और एक स्मूथ पेस्ट बनाएँगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार आधा चम्मच नमक, इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने अनुसार, एक कटी हुई हरी मिर्ची, इसको भी जितना चटपटा खाना है बड़ा कटा सकते हैं, कुछ कटा हुआ हरा धनिया, हरा धनिया का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एक पिंच हींग, कुछ भुना हुआ जीरा आधा चम्मच और थोड़ा सा पानी ऐड करके इस तरह से चम्मच से मिक्स करेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी मिक्स करना है। अब चेक करेंगे कंसिस्टेंसी कैसी है, अभी भी थिक है ये, थोड़ा गाढ़ा घोल है, इसको और पतला करेंगे। अच्छे से फेंटना है घुमाकर इसको, जितना बढ़िया फेंटेंगे उतना बढ़िया टेक्सचर आएगा। लम्प फ्री घोल बनाना है, इसमें गांठें नहीं आनी चाहिए। अब गैस का फ्लेम ऑन करके एक नॉन स्टिक पैन गैस पर रख देंगे। गरम होने पर उसमें थोड़ा घी या तेल लगाकर इस तरह से एक चम्मच में घोल लेकर फैलाएँगे। गोलाई में फैलाना है बैटर। एक पूरी के आकार का, बड़ी पूरी के आकार का हमने इस तरह से गोल बना लेना है। एक पैन में इस तरह से दो चिल्ले बन जाएँगे। थोड़ा सा थिक रखना है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं करना है और ना ज़्यादा पतला करना है।
अब इसको एक ढक्कन से कवर कर देना है, फ्लेम स्लो करके इसको स्टीम में पकने देना है। थोड़ी देर बाद चेक करेंगे, इसका कलर चेंज हो गया है। थोड़ा सा ऑयल या घी और लगाएँगे, इसके ऊपर भी ब्रश से ऑयल या घी लगा देंगे। कुछ कटे हुए प्याज थे वो इस पर डाल देंगे। कुछ कटे टमाटर भी हमने तैयार करके रखे थे, उनको भी इसमें ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च डालना है तो वो भी इसमें कर सकते हैं। अब इसमें कुछ कटा हुआ हरा धनिया डालकर गार्निश करेंगे। इसको फिर से दो या तीन मिनट के लिए इस तरह से लिड लगाकर, ढक्कन लगाकर पकने देना है। स्टीम में पकेगा ये और राइस हो जाएगा, फूल जाएगा और सब्जियाँ भी स्टीम में अच्छे से पक जाएंगी, सॉफ्ट हो जाएंगी। इस तरह से घी या तेल किनारे पर लगाकर, किनारे उठाकर देखना है। जब ये अच्छे से स्टीम हो जाएगा तभी ये फ्लिप कर पाएंगे, पलट पाएंगे, नहीं तो ये चिपका रह जाएगा। इसलिए इसको अच्छे से पकने देना है स्लो फ्लेम पर। अब ये फ्लिप करके दूसरी साइड भी हमने अच्छे से सेक कर तैयार कर लिया है और कुछ चीज़ डालकर इसको गार्निश करेंगे। हरा धनिया और ब्लैक पेपर, हल्का सा सॉल्ट डालकर सर्व करेंगे। इसी तरह से हमने सारे चीले बनाकर तैयार कर लिए हैं। इस तरह से सिंगल चीला भी हमने इसमें, सिंगल चीला ज़्यादा आसानी से फ्लिप करते बनता है, इसको भी इस तरह से हमने सभी चिल्ले बनाकर तैयार कर लिए हैं। जितना मटेरियल हमने लिया था उसमें चार या पांच चीले बनकर तैयार हो जाते हैं और दो लोगों के लिए सफिशिएंट है इतना ब्रेकफास्ट। तो बनाइए और खाइए, ये बहुत ही healthy and tasty easy recipe है और ट्राई ज़रूर करिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। ऐसी ही एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए तनु वेज किचन। अगर मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करके अपने सजेशन दीजिए और एक और नई रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए Tanu veg kitchen. Thanks for watching. Subscribe नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए।